तो हमारे नए ब्लॉग में आप लोगों का फिर से स्वागत है। सुबह के आठ बज रहे हैं इस समय और एक अपडेट के लिए मैंने इसको व्लॉग बना रहा हूँ, क्योंकि आज रात को आप जान रहे हैं कि dlw में एक मेला लगता है जो हालांकि तीन साल में नहीं लगा था, विजयादशमी का। तो आज उसी की तैयारी में हमारे घर के बगल में ही है, तो हम लोग जाके इस पर ब्लॉग बनाएंगे। और यहाँ पर मैं इस समय D L W cinema hall के सामने ही हूँ एंट्रेंस में। तो हम लोग देखते हैं कि जो भी हो सकता है सुबह का मिल जाए नज़ारा, तो अपडेट करके इसको ब्लॉग कंप्लीट करेंगे। तो रात की बारिश ने कुछ ये हाल किया है और आज रात को भी जो बीते हुए रात को बारिश हुआ है और अभी भी बादल अब देखो आसमान में छाए हुए हैं। तो ये हमारा बास्केटबॉल का स्टेडियम है छोटा सा। आप यहाँ देखोगे कि कुछ पार्ट अभी भी बचे हुए हैं। इसको हो सकता है कि बात के लिए या फिर इसका काम ख़त्म हो गया होगा, मतलब यूज नहीं आया होगा तो रखे हुए हैं अभी भी। तो आप देखो यहाँ ये बहुत बड़े बड़े सिर हैं यहाँ पर, और भी जो पार्ट हैं बचे कुचे वो भी है। हालांकि ये बास्केटबॉल कोर्ट है। इधर देखिए इंदल किस तरीके से आस उम्मीद में लगाए बैठा हुआ है। तो एक रास्ता ये भी है जाने का, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे डिपार्टमेंट है, जैसे ब्यूटिशियन ट्रेनिंग सेंटर, सिलाई केंद्र। अभी तो ये छोटा सा गेट है जिधर से हम लोग जा रहे हैं, उसके बाद से मेन गेट पे भी चला जाएगा। तो आकर्षण का मेन केंद्र यही रहेगा। तो इधर से तो मान लीजिए एंट्री बंद है, हम लोग उधर से जाके देखेंगे कि जा सकते हैं कि नहीं। ये जो आप लोग गेट देख रहे हैं ये है मुख्य प्रवेश द्वार इस मेले के लिए। ये जो वही ग्राउंड है डीरे का, जहाँ पर हालांकि अब लोगों का आना जाना नहीं है क्योंकि यहाँ पर पास लग गया है, तो सभी लोगों के लिए ये नहीं रह गया है। लेकिन इस मेले के लिए यहाँ की जो तैयारियाँ चल रही हैं कुछ ऐसी है। तो यहाँ पर देख लो, थोड़ा सा रात को बारिश हुआ है, लेकिन कुर्सियाँ वगैरह लगाने की तैयारियाँ हो गई हैं, लगा रहे हैं यहाँ के वर्कर। तो बहुत ही बड़ा आयोजन होगा यहाँ का।
ये वी आई पी चेयर्स यहाँ लगे हुए हैं। सुबह का समय जब मैं ये ब्लॉग बना रहा हूँ, आप जान ही रहे हो, शाम को टाइम यहाँ पर इतनी ज़्यादा भीड़ लगेगी आज रात को ही कि लोगों को चलना तक मुश्किल हो जाता है। तो घर के पास होने की वजह से मैं इसको तुरंत ही वीडियो बनाना आसान था मेरे लिए, तो आ गया। स्टेडियम पूरा खाली है इस समय। जैसे जैसे दिन जो है कि चलता रहेगा वैसे वैसे भीड़ लगातार बढ़ती रहेंगी और बाद में फिर ये वीडियो बनाना भी मुश्किल हो जाता है। तो ये सामने रही तीन मूर्तियाँ, ये जो बनाए हैं लोग, काफ़ी दिनों से ये तैयारियाँ चल रही थी यहाँ पर। तो ये जो आप देख रहे हो, ये जो तीन स्टैचू बनी हुई है मूर्तियाँ, यही मुख्य केंद्र रहेगा आकर्षण का, जो आज शाम को होगा। तो काफ़ी बड़ा स्टेडियम है ये। पहले सभी आम लोगों के लिए भी खुला था, लेकिन अब जो है कि ये बंद हो गया है। अब विशेष मौक़ों पर ही लोग आ सकते हैं, नहीं तो यहाँ के जो पास बनाए हुए लोग हैं केवल वही। तो तीन सालों बाद हालांकि ये लग रहा है, लॉकडाउन की वजह से कोरोना काल में नहीं हो पाया था। आ, तो रात को बारिश भी हुआ है तो कुछ क्षतिग्रस्त भी हो गया है यहाँ पर। समय जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे यहाँ प्रशासन आने के लिए मना भी कर देगा। बहुत सुबह का टाइम, इसीलिए घूमते फिरते हम लोग पास में आ गए। मैं बहुत क्लोज़ हूँ। तो रात को ये थोड़ा सा बारिश की वजह से भींग गया है, तो कुछ क्षतिग्रस्त भी यहाँ पर हुआ है। तो इसको इस माध्यम में बांधा गया है। तो रात को जो बारिश हुआ है, आप देख सकते हो मेरा पैर पूरा ये ज़मीन पर पानी में पड़ जा रहा है। तो काफ़ी बारिश भी हुआ है। तैयारियां जो है कि काफ़ी अच्छे तरीके से चल रही हैं और उम्मीद है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा भीड़ होगा। आप देख सकते हो कि कुछ लोग यहाँ पैर तक धो पा रहे हैं, इतना पानी भरा हुआ है यहाँ इस समय।
अब ये जो रास्ते आप देख रहे हो इस समय, यहाँ पर एक दुर्गा पंडाल लगा था, dlw का ये रास्ता है। इस पे ब्लॉग नहीं बना पाया क्योंकि समय लग गया मुझे रात भर, एक दिन का पूरे बनारस भर में ही, तो इसका समय नहीं मिल पाया। थोड़ा सा दिन का अब ये ख़त्म हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा मैं सीन आप लोग को दिखा दूँगा। तो दिन का ये मेरा ब्लॉग जो आप देख रहे हो इस समय, ये अगल बगल जो एरिया है, यहाँ रात भर बहुत मेला लगा था, बहुत भीड़ था और आज रात का फाइनल होगा ये मेला, तो कुछ भीड़ यहाँ आज भी रहेगा। दोस्तों ये है सूर्य सरोवर और इसके चारों तरफ आप आज के डेट में देखोगे कि पूरी दुकानें लगी रहेंगी। सुबह ही हो रहा है अभी और बहुत ज़्यादा अभी आठ साढ़े आठ बज रहे हैं, तो आप देख रहे हो कि तैयारियां चल रही हैं, रात भर रहेगा ये मेला, तो सुबह से ही लोग जुट गए हैं अपने कामों में। तो मेरा ये आज का छोटा सा ब्लॉग था जिसमें मैंने अपडेट किया आपको कि आज रात को बहुत ज़्यादा भीड़ लगने वाला है, क्योंकि तीन सालों बाद एक तो dlw में ये मेला लगेगा विजयादशमी का, तो पूरी रोडें जितने भी इस कॉलोनी के अंदर रोडें हैं बहुत भीड़ लगने वाली है। और आज रात को देखा जाएगा कि क्या सीन रहेगा। तो छोटा सा अपडेट था, मैंने आपको दे दिया। तो हमारा ये ब्लॉग यहीं पर ख़त्म होता है, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।